मकसद है आप साथियों को यहाँ बुलाने का। हमने फैसला लिया क्योंकि अच्छा दिन था गांधी जयंती के दिवस पे, जहाँ पर पूरा देश जो है, पूरा देश क्या पूरा वर्ल्ड आज Mahatma Gandhi का दिन मना रहा है। और हमें आज के दिन को लेकर जो पाथ्स, जो रास्ते दिखाए गांधी जी ने, उनको लेके चलना पड़ेगा। लेकिन उसके साथ साथ बड़ी दुख की बात आती है कि जब हम कुछ सेक्शंस को लेकर चलते हैं जम्मू एंड Kashmir में, जब तक कि जहाँ तक तीन राज्यपाल, अभी तक दो तो चेंज हो गई और नए राज्यपाल जी आए हैं, अभी पता नहीं कितनी देर और रहेंगे। लेकिन एक बात ज़रूर है, जो हमने गवर्नर साहब के जहन में भी डाला, उनको भी कहा कि जो सफ़र कर रही है पब्लिक, जो जहाँ तक बैक टू विलेज प्रोग्राम को हम सराहते भी है, लेकिन जनरली जो मासेस इस वक्त सफ़र कर रही है, चाहे डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन, डीसी साहिबा है या Secretariat का मामला है, ऐसा लगता है कि जैसे bureaucracy ने जम्मू Kashmir के वो आला बन चुके हैं और वही गॉड है और वही सब चला रहे हैं। और सबसे बड़ा सबक जो है गांधी जी का, हमें bureaucracy को बढ़ाना पड़ेगा। कुछ ऐसे चंद bureaucrats हैं जिन्होंने Secretariat को hijack करके रखा है और पिछले पंद्रह साल से एक एक पोस्ट पे बैठे हुए हैं और उनको ये लगता है कि जो उनका जो कुर्सियां हैं वो किसी की प्रॉपर्टी नहीं है। और जो डिस्क्रिमिनेशन पब्लिक के साथ, आप काफ़ी सारी चीज़ें नहीं कर सकते, corruption नहीं कर सकते, nepotism नहीं चलेगा। और अगर Secretariat का ये बदलाव नहीं आया, अगर डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन अपने व्यवहार को नहीं बदलती, मैं अपील करता हूँ Lieutenant Governor साहब से कि इससे पहले भी हमने जहन में डाला कि साहब, जम्मू Kashmir की जो खराबियाँ आई है वो Secretariat से है, वो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन से है, डीसी टस से मस नहीं हो रहे। अवाम जो है सुबह से लेकर शाम तक दरबदर होती है उनके दफ्तरों के बाहर, और डीसी साहिबा मुलाकात जो है, जहाँ तक कि गवर्नर साहब ने नए रूल्स निकाले कि मॉर्निंग ग्यारह से लेकर दस से ग्यारह तक, सॉरी, और शाम को तीन से पाँच तक जो अवाम से डीसी साहिबा मिले। गवर्नर साहब एक दफ़ा देखें क्या उसके ऊपर डीसी साहब अपना प्रैक्टिकली अमल करते हैं। कोई डिस्ट्रिक्ट ऐसा नहीं है जहाँ से कंप्लेंट्स हमें नहीं मिलती कि डीसी साहब नहीं मिलते। अनंतनाग की मैं बात करूँ, बारामूला की बात करूँ, कुपवाड़ा की बात करूँ, और उसी तरीके से कुछ ऐसे चंद bureaucrats हैं जिन्होंने Secretariat को भी hijack करके रखा है और इनको मूव करना बहुत ज़रूरी है। Secretariat का reshuffle हो और ऐसे लोगों को फटोफट ऊंचे पोस्टों से हटाया जाए जो करप्ट प्रैक्टिस और nepotism चलाते हैं, उन लोगों को Secretariat का बाहर का दरवाज़ा दिखाया जाए। अगर ऐसा नहीं होता है, JDU सड़कों पर भी आएगी और प्रोटेस्ट करने के लिए भी हम लोग तैयार हैं।